रमेश का एक छोटा सा परिवार था जिसमें एक खुबसूरत पत्नी और दो प्यारे बच्चे थे, उसकी पत्नी और बच्चे हर हाल में खुश थे, लेकिन रमेश उन्हें जिंदिकी के सारे एशो और आम देना चाहता था, और इसके लिए वो प्रति दिन 16 घंटे से भी आदी रात के बाद घर लगता था, बच्चों के लिए उसका चेहरा देखना मुहाल था, क्योंकि सुबह सबेरे उसके घर से निकलते समय बच्चे सोते रहते और देर रात घर में कदम रखने के पहले ही सो चुके होते हैं, हाँ, रईवार को ज़रूर वो घर पर होता, ले इंतिजार करता ही रह जाता, पतनी अक्सर उसे कहा करती, कि उसे घर में वक्त बिताना चाहिए, बच्चे उसे बहुत मिस करते हैं, उस वक्त वो यही जवाब देता है, कि यह सब मैं उनके लिए ही तो कर रहा हूँ, बढ़ते घर, लुखर्च और स्कूल खर्च के लिए म मैं उन्हें एक अच्छी जिन्दीगी देना चाहता हूँ, रमेश की ये दिनचरिया वर्षो जारी रही, वो यूही परिवार को अंदेखा करी मेहनत करता रहा, इसका प्रतिफल भी उसे मिला, उसे पदुनत्ती प्राप्थ हुई, अकरशक वेतन मिलने लगा, परिवार बड़े घर में रहने लगा, खाने पीने और अन्ने से विधाओं की उन्हें कोई कमी न रहे गई, लेकिन रमेश का यूही काम करना जारी रहा, वो अधिक से अधिक पैसा का माना चाहता था, पत्नी पूछती कि आप पैसों के पीछे क्यों भाग रहे हैं, हमारे पास जो ह हम उसमें खुश रह सकते हैं, तो उसका जवाब होता कि मैं तुम्हें और बच्चों को दुनिया जहां की खुशा देना चाहता हूँ, बच्च कुछ साल और मुझे मेहनत करने दो, पत्नी चुप हो जाती, दो साल और बीते, इन दो सालों में रमेश बह मुश्कीर अपने वेपसाई में हिस्यदारी की पेशकस की और इस तरह रमेश एक वेपसाई बन गया, वेपसाई अच्छा निकला और रमेश को पैसों की कमी कोई कमी नहीं रह गी थी, उसका परिवार अब शहर के सबसे अमीर परिवारों में से एक था, उनके पास सभी सुख सुविधाएं और विलासिता थी, लिकेन अपने बच्चों से मिलने का समय उसके पास अब भी नहीं था, अब तो बबब मुश्किल घर पर रह पाता, उसका अधिकान समय शहर से दूर बिजनेस टूर में बिटता, साल गुजणने के साथ उसके बच्चे बड़े हो गये, अब वेव किश पुटी बिताने समुन्दे तट इस्तित अपने घर जाने की योजना बनाई, बेटी ने उससे पुछा, पापा क्या आप एक दिन हमारे साथ बिताएंगे, रमेश ने जवाब दिया, हाँ जरूर, कल तुम लोग जाओ, मैं कुछ काम निप्टा कर दो दिन में वहां पहु लेकिन उस दिन उसके साथ समय बिताने वाला कोई नहीं था, दुर्भा के सेवे सभी उस दिन सुभा आई सुनामी में बहे गया थे, रमेश अपनी पत्नी और बच्चों को कभी नहीं देख सकता था, करोडों के संपत्तियोंने के बाद भी वो उनके साथ का एक पल नहीं खरीच सकता है, वो पच्चताने लगा, पत्नी की कहई शब्त उसे याद आने लगी, आप पैसों के पीछे क्यों भाग रहे हैं, हमारे पास जो है हम उसमें खुछ रह सकते हैं, तो क्या सिख पाए हम लोग इस कहानी से, पैसा सब कुछ नहीं खरीच सकता, इसलिए पैसों के लिए अपने परिवार को महत्वे देना का मत करें, पैसे, पैसा खो देने के बाद फी से कमाया जा सकता है, लेकिन अपनों को खो देने के बाद दुबारा वापस नहीं पाया जा सकता है, तैंक यू